अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज मैं बना रही हूँ बढ़िया सी चाइनीज़ डिश। आज की है चिकन schezwan hakka noodles, मज़ेदार। तो चलिए बनाते हैं आज की recipe विदाउट टाइम वेस्ट किए, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए एक पतीली में पानी डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए, हल्का नमक डालिए, थोड़ा सा तेल भी डाल दीजिए। और ये देखिए ये hakka noodles हैं बाय द वे, और इसे उबल जाने दीजिए। ये जब पानी उबल जाए तो इसमें ये hakka noodles का पैकेट डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए पका लें। आपने ये जो नूडल्स है इस कदर पकाना है कि सिर्फ 90 टू 95% तक ही ये पकने चाहिए। अच्छा, अब वो कैसे पता चलेगा कि आप ये हाथ में लोगे और आसानी से टूट गए, इसका मतलब ये 90 टू 95% हो गए हैं। बस इन्हें निकाल कर ड्रेन करके साइड पर रखिए। सबसे पहले तो क्विकली अब इसके ऊपर 2-3 ग्लास पानी डाल दीजिए, सो दैट ये जो पकना है इसका नूडल्स का वो बंद हो जाए। और जब पकना बंद हो जाए तो यहाँ मैं थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ नूडल्स के ऊपर और इस तरीके से टॉस कर लीजिए और साइड पर रख दीजिए, सो दैट एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। एक कढ़ाई के अंदर तेल डालें या घी डालें, मैं 3 टेबलस्पून घी डाल रही हूँ और 2 अंडे फोड़कर डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालकर इसे बहुत अच्छे से चलाते हुए इसे स्क्रैम्बल एग टाइप बना लीजिए। जब स्क्रैम्बल एग जैसे हो जाए और पक जाए, 2-3 मिनट लगेगी पकने के लिए, जब 2-3 मिनट हो जाए तो इन सारों को निकाल कर साइड पर रख दीजिए। वही कढ़ाई के अंदर थोड़ा तेल डाल दीजिए, 1.5 टेबलस्पून जितना बारीक कटा हुआ लहसुन डालिए, एक साबुत लाल मिर्ची को पीसेस कर दीजिए इस तरीके से। ये है चिकन, तकरीबन थोड़ी ज़्यादा है, आप चाहें तो 150 ग्राम से 200 ग्राम तक भी ले सकते हैं, मेरी थोड़ी ज़्यादा है। अच्छा, इसे मीडियम आंच पर 1 मिनट तक फ्राई कीजिए लहसुन को। जब 1 मिनट हो जाए तो ये जो चिकन मैंने धो ली है, नितार ली है, और इसे भी डालकर इसे चला लीजिए सबसे पहले तो। अच्छा, आप देख सकते हैं चिकन के पीसेस बड़े भी नहीं हैं, छोटे भी नहीं हैं, इसे मैंने चना बोटी किए हैं। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और थोड़ा सा नमक के साथ काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए और इसे मिक्स कीजिए और तकरीबन 8-10 मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए। तो बाय द टाइम 8-10 मिनट होते हैं ना, तो ये पूरी तरीके से चिकन पक जाएगी और अच्छी हल्की हल्की बाहर से क्रिस्पी भी हो जाएगी और तेल छूटने लगेगा और चिकन भी गल जाएगी 10 मिनट के अंदर। ढाकिएगा मत, हाँ। जब तक फ्राई हो रही है मैं आपको सब्जियां बता देती हूँ। तीनों टाइप की शिमला मिर्च मैंने ली है, आधी आधी ली है, लंबी लंबी काटी है, 1/4 कप जितनी होगी। और एक प्याज मैंने मीडियम साइज़ की थी उसे लंबा काटा है, वो गाजर है वो आधा लिया है मैंने, लंबा लंबा काटा है। और वो है 1 कप जितना पत्ता गोभी, उसे भी मैंने लंबा लंबा काटा है। बाकी के सारे आप देख सकते हैं सॉसेज हैं और स्प्रिंग ऑनियंस बारीक कटा हुआ है।
आप चाहें तो बोनलेस लेके बॉईल करके भी डाल सकते हैं हाँ चिकन। तो ये सूरत में यहाँ पर ये जो 10 मिनट आप फ्राई कर रहे हो चिकन को, ये स्टेप ऑप्शनल है, फिर ये हटा दीजिएगा और डायरेक्टली जो लहसुन डालें उसके बाद जो सारी सब्जियाँ डालने वाला प्रोसीजर स्टार्ट कर दीजिएगा। चलिए ये हो चुके हैं 10 मिनट और आप देख सकते हैं बाहर से चिकन कैसी क्रिस्पी हो रही है, हो चुकी है इनफैक्ट, और तेल छूट चुका है पूरी तरीके से और चिकन भी पूरी तरीके से गल चुकी है। तो अब यहाँ मैं डाल देती हूँ सारी सब्जियाँ। प्याज डाल दीजिए, ये तीनों टाइप की शिमला मिर्च है और पत्ता गोभी है, ये सारी सब्जियाँ डाल दीजिए। अच्छा, सब्जियाँ आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्वान्टिटी में, या फिर कोई जो सब्जी आपको नहीं पसंद वो ना डालें और दूसरी कोई सब्जियां आपकी मनपसंद डाल दें। अब इसे मीडियम आंच पर आप एक मिनट तक फ्राई कीजिए। अच्छा, अब आपको चाहिए कि तीनों टाइप की आपके पास अगर शिमला मिर्च नहीं है तो आप ग्रीन कलर की ही सिर्फ डालिएगा। चलिए, जब एक मिनट हो जाए अब डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, एक या डेढ़ छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस। मेरा डार्क है तो मैंने डेढ़ डाला है, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। एक छोटा चाय का चम्मच रेड चिली सॉस, मैं डेढ़ टेबल स्पून टमाटर सॉस डाल रही हूँ, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं, जैसे एक टेबल स्पून भी डाल सकते हैं या दो भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने डेढ़ टेबल स्पून schezwan chutney भी डाली। आप ये भी कम या ज़्यादा अपने सॉसेस जो सारे हैं वो अपने हिसाब से कर सकते हैं। चूल्हा मीडियम पर ही है थ्रू आउट द टाइम और मीडियम ही रखिएगा। मैंने थोड़ा सा फूड कलर डाला है रेड वाला, सो दैट थोड़ा restaurant style फील आए, क्योंकि ये restaurant style hakka noodles है चिकन वाला। इसे मिक्स कीजिए और इसे भी आधे एक मिनट तक मीडियम आंच पर पका लीजिए। जब आधा एक मिनट हो जाए तो चूल्हा मीडियम पर ही है। यहाँ पर हमने साइड पर रखे हैं जो अंडे पके हुए स्क्रैम्बल्ड एग, ये डाल दीजिए सारे, और ये जो हमारी ये है नूडल्स पके हुए, ये भी सारा डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, अच्छे से टॉस कर लीजिए और तकरीबन तीन चार मिनट तक मीडियम आंच पर आप टॉस करते हुए इसे पका लीजिए। सो दैट तीन चार मिनट में क्या होंगे कि टॉस करोगे तो ये जो जो सॉसेस हैं वो भी नूडल्स के अंदर सारे मिक्स होंगे, घुलेंगे, और ये जो नूडल्स हमारा थोड़ा सा अनकुक्ड है, हल्का सा कच्चा हमने रखा था, वो भी पक जाएगा। तो तीन चार मिनट हो जाए बस, वहां तक इसे बार बार चलाते रहे, टॉस करते रहे और इसे तीन चार मिनट तक पका लें। अब आपको जो भी कम लगे आप ऊपर से डाल दीजिएगा। थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस डाल दीजिए, हल्का सा मैं नमक डाल रही हूँ क्योंकि नमक डाला ही नहीं था, एडजस्ट कर लीजिए। दूसरे सॉसेस वगैरह में नमक होते हैं। और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच मैंने काली मिर्चों का पाउडर डाला, ये भी डाल के बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और जो भी कम लगे, विनेगर कम लगे तो खटास कम लगे विनेगर डाल दीजिए, स्पाइस कम लगे तो schezwan chutney डाल दीजिए, बैलेंस कम लगे तो आप वो डाल दीजिए टमाटर सॉस। चलिए ये हो चुका है, मैं कर देती हूँ चूल्हा बंद। ये गल चुके हैं, प्रॉपरली पक चुकी है, हमारी रेडी हो गई है चिकन shezwan noodles, बढ़िया से मज़ेदार सर्व करने के लिए।
तो है ना recipe मज़ेदार, ज़रूर बनाइएगा और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ये वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो आपके फैमिली और फ्रेंड्स में इसके लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा ये वाली recipe के। सो फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार मज़ेदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।